हेलो एवरिवन कैसे आप सभी गुद मॉनिंग टो लफ यू आज का मेरे वीडियो कक्षा आठ के लिए है तो हमारी फॉर्थ उनिट चल रही थी जिसके लेसन में दो पार्ट हमने कंप्लीट कर लिए अच्छे से रिडाउट कर लिए कॉस्टिन अंसर कर ले तो आज हम इसके थर्ड पार्ट को स्टार्ट करेंगे विपिन बाबु लोसर मेमोरी ठीक है उसी चैप्टर में आफ्टर लंच लंच के बाद यानि रात्रिकाल की ओ सॉरी दुपयर के बोजन के बाद विपिन बाबु रिलाइज विपन बाबु को मैसूस हूँ आट ही कुद नोट पॉसि कि वहां पर उनसे बैठा नहीं जा रहा था दिस हैड नेवर हैपन इन दा 25 यर्स ही हैड बीन विद्धा फरम उन्हें विश्वास नहीं हो रहा था कि आज से पहले 25 साल तक अभी ऐसा नहीं हुआ ही हैज ए रेपूटेशन ओफ बिइंग टायरलेस कंसेंस्टेंट वरकर व पूरी तरह एक रेपूटेश मतलब एक जिम्मेदार ना व्यक्ति थे जो हमेशा अपने काम को बड़ा ही सजकता से करते थे और बड़ा मतलब अच्छे से करते थे बट टूडे हीज हैड वाज इन एवर्ल परन्तु आज उनका जो मस्तिक्ष है वो पूरी तरह से क्या हो क्या है व्रिल यानी मतलब कह सकने है अपने जाम हो गया है है अब बैक होम एट कि टू थर्टी कि घर पर आए धाई विजे विपिन बाबू ले डाउन इन दा बैड बैड पर लेटे एंड ट्राइट टुगेदर हीज वीट्स टूगेदर और उन्होंने उन सब चीजों को इकठा करने की कोशिश की जो चीज उनके साथ हुई यह जानते थे यह वास्ता में उन्होंने अपनी मेमोरी को खो दिया है थ्रू एन इंजरी इन दा हैड क्योंकि उनकी जो से जो मस्तिक्षप को इंजरी थी बट ही डिड नोट नो ए सिंगल इंस्टेंस ऑफ समवन रिमे याद करने पड़ेगी एंड ही ए फेरली रिसांट एंड सिगनिफिकेंस वन एट देट और पूरी तरह से उस चीज को बारिकी से उन्हें याद करना पड़ेगा जांस करना पड़ेगा ही हैड ओल्वेज वांटर तो गो टू रांची तो हमेशा की तरह वह रांची गए थ सकता है कि मुझे कुछ भी याद नहीं है एक 730 साड़े साथ वजे बीपिन बाबू सर्वेंट स्कम विपन बाबू का जनों करता वाया एंड अनौंस और गोशित क्या कि चुनी बाबू चुनी बाबू सर सेज इट्स वेरी इंपोर्टेंट चुनी बाबू आये हैं को कु सब्सक्राइब कहना चाहते हैं बीपिन बाबू नियू डैट विपन बाबू जानते थे वट्स चुनी हैड कम फोर कि चुनी याँ पर क्यों आया है चुनिलाल हैड बीन एट स्कूल विद हिम उनके साथ स्कूल में था ही हैड बीन हेविंग एर रफ टाइम लेटली काफी समय तक वह साथ रहे एंड हैड बीन कमिंग तुसी हिम अबाउट एजोब वह जोब के लिए बीपिन बाबू न्यू इपन बाबू जानते थे इट वाज नॉट पॉसिबल यह पॉसिबल नहीं है टू डू एनिटिंग किस कोई भी जीज करना टू हिम एंड इन फैक्ट औ होने गया मतलब इनके विरुद बोलेगा ठीक है कि विपिन बाबू सेंट कि वर्ट्स देट नॉट ओनली वाज इट वाज नॉट पॉसिबल फॉर हीम चुननी नहों तो उन्होंने अपने शब्दों में से यही समझानी कोशिए कि अभी यह पॉसिबल नहीं है बट नोट के लिए इतना ही मिलते हैं अगले वीडियो में तब तक के लिए स्वस्त्रे मस्त्रे अपने और अपने प्रिवार का ख्याल रखें धन्यवाद